नमस्कार मैं हूँ मेखा विर्मा वैश्य वैपार न्यूज में आपका स्वागत है बुलिटिन का रूख करते हैं कुछ हम खबरों से मद्यप्रदेश विधान सबाचुनाफ से ठीक पहले भारती चंदा पार्टी को बड़ा जटका लगा है बीचबे विधायक संजज शर्मा ने इंदोर में कॉंग्रेस का हाथ थाम लिया शर्मा ने कॉंग्रेस सदेक्ष राहूल गांधी की मौजूदगी में पार्टी की सदस्यता ग्रहन की शर्मा नर्सिंग पूर जिले के तेंदू खेडा सीट से दो बार विधायक भी रह चुके है शर्मा के अलावा किरार समाज के अध्यक्ष और राज्यमंत्री रहे गुलाप सिंग किरार के साथ पूर विधायक कमलापत आर्यभी कॉंग्रेस में शामिल हो गे कॉंग्रेस का हाथ थामते ही संजे शर्मा ने शिवराद सरकार पर जम कर नशाना साथा उन्होंने कहा कि उनके नेतरित में घुटन महसूस हो रही थी शर्मा ने आरोप लगाया कि सीएम ने मेरे विधान सबाक शेतर के लिए कुछ नहीं किया कोशांबी में एक हेल्थ टॉक का आयोजन किया गया जिसमें यशोदा सूपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल के वरिष्ट नियूरोलोजिस्ट डॉक्टर सुमन्तो चैटर जी और स्टोक टीम की डॉक्टर रितु ने लोगों को दिमाग के दौरे यानि ब्रेन स्टोक से बच शादी रजाने वाली है इस महिला का नाम एमेथ हिस्ट रेल में बताया जवा रहा है अब महिला ने दावा किया है कि उसने पहली बार भूत की अवाज सुनी उसके मताबिक उसके पार्टनर ने उसे घुट्ने पर बैट कर प्रपोस नहीं किया क्योंकि उसके घुटने ही समयर सेट की ट्रिप पर जाते ही उन्होंने पहली बार अपने पार्टनर की आवाज सुनी जब भूत ने उनसे पूछा कि क्या वो उससे शादी करेंगी मैला ने बताया उसकी आवाज बेहत खुबसूरत गहरी और सेक्सी और वास्तविक थी दिली और केंद्र सरकार के तमाम से जाफा भी होगा मौसम विभाक के अनुसार सेटलाइड इमेज से जो तस्वीरे सामने आ रही है उसमें पिछले 24 घंटे के दौरान काफी अधिक मात्रों में पराली जुलाई गई है इसकी वज़े से स्थिती काफी विकट हो सकती है उधर स्काइमेट वेदर के अनुसा दिवाली के बाद यानि 10 से 12 नवंबर तक ऐसे ही हालात बने रहने के आसार है बिहार में इन दिनों भाई भतीजा की सियासत चल रही है राश्ट्रिय जन्तांत्रिक गटबंदन के घटक राश्ट्रिय लोकसमतापाटी के सुप्रीमो उपेंद्र कुश्वा ने जन्तादल फॉर्मुला तेह हो जाने और भाजपा जदियू की बराबर सीटों पर चुनाव लड़ने की घोशना भी की इसे विपक्ष के नेताओं ने कहा कि राजग में भाजपा और जदियू सगे भाई हैं जिनने सौतेले भाईयों यानी रालोसपा और लोजपा को किनारे कर दिय पर नदिकार पार्टी के राष्टिय संरक्षक और सांसद राजेश रंजन और पप्पु यादव ने कहा कि उनकी पार्टी 2019 लोकसबा चुनाव में कॉंग्रिस के साथ समझोता करेगी पपु यादव ने मुख्यमंतरी नीदिश कुमार उप मुख्यमंतरी सुशील कुमा मुदी, राम बिलास पासवान, उपेंद्र कुश्वा, जीतन राम माजी और तेजस्वी यादव पर एक साथ हमला बुला है। उन्होंने कहा कि इन छे नेता उन्हें बिहार की राजनीती को नफरत की आग में ज्मुख दिया है। कभी धर्म के आधहार पर नफरत फैलाते का अनावरन किया। इस दोरान उन्होंने जन सबा को संबोधित करते हुए कहा। कई बार मैं हैरान रह जाता हूं जब देश में ही कुछ लोग हमारी इस मुहीम को राजनीती से जोड़ कर देखते हैं। सरदार पटेल जैसे महापुर्शों देश के सपूतों की प्रशंसा करने के लिए भी हमारी आलोचना होने लगती है। ऐसा अनुभव कराया जाता है मानों हमने बहुत बड़ा अपरात कर दिया है। पीम मोदी ने दुनिया की सबसे उची मूर्ती स्टेची ओफ यूनिटी को देश को समर्पित किया। इसके साथ ही उन्होंने वैली ओफ इस मौके पर कॉंग्रेस के नेता अखिलेश प्रताप सिंग ने कहा कि नरेंद्र मोदी गुजवात के सीम रहते कभी भी महात्मा गांधी, सरदार पटेल और अब्दुलकलाम आजात का नाम नहीं लेते थे और ना ही उनके समारकों पर जाते हुए किसी ने उन्हें देखा मोदी जी देर से आए, अधूरे आए, वो अब राष्टिय स्तर पर हैं, तो उनकी मजबूरी है गांधी और सरदार पटेल के नाम लेने की केंद्रिय मंद्री रामदास अठावले ने कहा है कि केंद्र सरकार पेट्रोल और डीजल को GST के दायरे में लाने पर विचार कर रही है अच्छावले के अनुस्सार अगर पेट्रोल और डीजल को GSD के तहत लाया जाता है तो इससे कीमतों में 20 से 30 प्रतिशत कमी लाने में मदद मिलेगी जिससे मध्यम वर्ग और आम लोगों समेथ देश को रहात मिलेगी अक्टर आर माधवन जल्द ही इस्टो के वह ग्याने एक एस नमबी नारायनन की जिन्दगी पर बनी फिल्म रोकेटरी दे नमबी फैक्टो लेकर आ रहे हैं इस फिल्म का टीजर और पहला पोस्टर रिलीस कर दिया गया है इस बारे में माधवन ने कहा कि दुनिया में ऐसी कई कहानिया है जिनके बारे में आपने सुना होगा और कईयों के बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं है लेकिन कुछ कहानिया ऐसी है जिनके बारे में नहीं जानने का मतलब है आप अपने देश के बारे में बहुत कम जानते हैं दिन भर की ताज़ा तर इन खबरों में फिलाल मेरे साथ इतना ही आप बने रहे हैं वैशे बैपार नियूस के साथ नमस्कार